नमस्कार, हिन्दुस्तान न्यूज़ डेलि में आप सभी का स्वागत है। लॉकडाउन का उल्लंघन करने पर पुलिस ने रोका तो हेड कांस्टेबल पर थूका, आरोपी अरेस्ट। राजधानी दिल्ली में कोरोना वायरस के मामले तेजी से सामने आ रहे हैं। कोरोना की वजह से देश में 21 दिनों के लॉकडाउन की घोषणा की गई। दिल्ली पुलिस भी सख्ती से इसका पालन करवा रही है, लेकिन इस बीच लॉकडाउन उल्लंघन करने के मामले भी सामने आ रहे हैं। ताजा मामला लाहौरी गेट थाने क्षेत्र का है। यहाँ एक शख्स को लॉकडाउन का पालन न करने पर हेड कांस्टेबल ने रोका तो उसने पुलिसकर्मी पर थूक दिया। आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है। मिली जानकारी के अनुसार लाहौरी गेट थाने में तैनात दिल्ली पुलिस के हेड कांस्टेबल सुभाष ने लॉकडाउन का उल्लंघन करने पर एक शख्स को रोका था। पुलिस द्वारा रोका जाना उस शख्स को इतना नागवार गुजरा कि उसने गुस्से में सुभाष पर थूक दिया। पुलिस ने फौरन आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस आरोपी के खिलाफ अग्रिम कार्रवाई की तैयारी कर रही है। बता दें कि दिल्ली के जिन इलाके में अभी तक कोरोना के केस सामने आए हैं, उन सभी जगहों को सील कर दिया गया है। दिल्ली सरकार ने आज चांदनी महल इलाके को कंटेनमेंट जोन घोषित किया है। दिल्ली में अभी तक कोरोना के 1100 से ज्यादा मामले सामने आ चुके हैं। 24 लोगों की मौत हो चुकी है। 27 मरीज ठीक हुए हैं। दूसरी ओर दिल्ली के विकास मंत्री गोपाल राय ने आज मंडी के अधिकारियों की एक बैठक बुलाई है। मंडी में कोरोना संक्रमण के मद्देनजर नियमों में बदलाव को सख्ती से लागू करने के लिए यह बैठक बुलाई गई है। इस खबर में बस इतना ही। आप स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।